श्रोताओं, मैं गिरीश बिल्लोरे मुकुल भारतीय प्रजातंत्र श्रृंखला के द्वितीय पॉडकास्ट में आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मुझे विश्वास है कि आपने उदारता पूर्वक मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा। मेरा प्रयास से कि आपको संविधान सहित भारतीय प्रजातांत्रिक व्यवस्था की संपूर्ण जानकारी पॉडकास्ट के माध्यम से उपलब्ध करा सकूं। भारतीय प्रजातंत्र विषय पर आधारित पॉडकास्ट के दूसरे भाग में हम विधायिका के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां आपसे साझा कर रहे हैं। पिछले पॉडकास्ट में आप जान चुके हैं कि भारतीय प्रजातांत्रिक व्यवस्था का स्वरूप क्या है। प्रजातंत्र की तीनों स्तंभों में से विधायिका के संबंध में हम जानकारी सबसे पहले साझा करेंगे। हम अपने विश्लेषणात्मक पॉडकास्ट में उन सभी पहलुओं को समावेशित करने का प्रयास करेंगे जिससे विधि द्वारा स्थापित भारत के संघीय स्वरूप और संसदीय प्रणाली को सरलता से समझ पाएंगे। भारतीय प्रजातंत्र केवल चुनाव जैसी एक्सरसाइज पर केंद्रित नहीं है, बल्कि संसदीय प्रणाली के तीन प्रमुख घटकों के बीच किस तरह का सामान्य है जो भारतीय प्रजातंत्र को विशाल प्रजातंत्र के स्वरूप के साथ साथ परिपक्व प्रजातंत्र की ओर ले जा सकता है। सजग एवं राजनीतिक दल या अभ्यर्थी, मतदाता एवं निर्वाचन आयोग निर्वाचन प्रक्रिया के तीन ऐसे पहलू हैं जिनकी परिपक्वता से भारत का प्रजातंत्र विशाल होने के साथ साथ और अधिक परिपक्व होगा। भारत का निर्वाचन आयोग एक निरपेक्ष तथा पूर्णतया स्वतंत्रता पूर्वक कार्य करने अर्थात निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए उत्तरदायी होता है। निर्वाचन आयोग द्वारा पारदर्शी एवं निष्पक्ष निर्वाचन के लिए संवैधानिक प्रावधानों एवं देश की काल स्थिति के अनुसार आवश्यक परिवर्तनों के साथ निर्वाचन प्रक्रिया का संपादन करता है। अभी हम भारत संघ की संसदीय प्रणाली के लिए 543 प्रतिनिधियों के निर्वाचन पर चर्चा कर रहे हैं। राज्य और स्थानीय निकायों से संबंधित विषय को आगामी विमर्श में हम रखेंगे। ये सबसे पहले हम विधायिका के बारे में चर्चा करने अंग्रेजी में इसे लेजिस्लेचर शब्द से पहचानते हैं। क्योंकि हम राष्ट्रीय सरकार की बात कर रहे हैं, आत हम इस संसदीय प्रणाली की व्यवस्था के रूप में देखेंगे। जैसा हमने पहले बताया कि 28 राज्यों तथा 8 केंद्र शासित प्रदेशों से चुनकर 543 जनप्रतिनिधि जिन्हें संसद सदस्य अथवा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं, में संसद सदस्यों का संबंध स्वतंत्र अथवा किसी राजनीतिक दल अर्थात विचारधारा यानी आइडियोलॉजी के आधार पर राजनीतिक उद्देश्य की पूर्ति के लिए गठित समूह को राजनीतिक दल कहा जाता है।
राजनीतिक दल अथवा राजनीतिक दलों का समूह जिसे एलायंस कहते हैं, भी सरकार बनाने के लिए महामहिम राष्ट्रपति द्वारा आमंत्रित किया जा सकते हैं। 543 सांसदों वाली संसद में जिस दल या दल समूह के दो सौ बहत्तर प्रतिनिधि सांसद के रूप में निर्वाचित होकर आते हैं, उनके द्वारा चुने गए नेता को राष्ट्रपति द्वारा विधिवत रूप से सरकार के गठन का दायित्व प्राप्त करने के लिए आमंत्रित करना भारतीय संसदीय व्यवस्था में शामिल है। वर्तमान समय में जिस राजनीतिक दल तथा उसके सहयोगी दलों को सरकार के कार्य संचालन हेतु चयनित किया गया है, वह राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन जिसे अंग्रेजी में एनडीए के कहा गया है। वर्तमान में सत्ताधारी एनडीए के में सम्मिलित दलों की स्थिति इस प्रकार है। तेलुगु देशम पार्टी टीडीपी के निर्वाचित सांसद 16, जनता दल यूनाइटेड जदयू निर्वाचित सांसद 12, शिवसेना के निर्वाचित सांसद सात, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास गुट के निर्वाचित सांसद पाँच, जनता दल सेक्युलर निर्वाचित सांसद दो, राष्ट्रीय लोक दल के निर्वाचित सांसद दो, जनसेना पार्टी के निर्वाचित सांसद दो, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी नया गुट का एक सांसद, अपना दल सोनेलाल गुट का एक ऑल झारखंड स्टूडेंट यूनियन आजसू से एक, हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा सेक्युलर से एक, यूपीपीएल से एक, असम गण परिषद से एक निर्वाचित एनडीए में सम्मिलित हैं। इस तरह देखा जाए तो उपरोक्त एलायंस के रूप में एनडीए भाजपा के श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सत्ता में है। आपका होगा कि हमने प्रजातांत्रिक व्यवस्था के प्रारंभ के संबंध में अब तक कोई कंटेंट अपने पॉडकास्ट में शामिल नहीं किया। यह बिल्कुल सही है कि हम इसे प्रारंभ से शुरू करना चाहते थे, परंतु लोकसभा निर्वाचन एवं सत्ता के गठन के परिप्रेक्ष्य में सबसे पहले जानकारी देना सबसे महत्वपूर्ण था। हम संसदीय इतिहास को एक विस्तृत चैप्टर के रूप में इस श्रृंखला के बाद प्रस्तुत करेंगे। भारत प्रजातांत्रिक व्यवस्था के पूर्व राजशाही एवं लोकशाही युक्त राजशाही को भारत के ऐतिहासिक संदर्भों के साथ अलग से प्रस्तुत किया जाएगा।